अस्सलामुअलैकुम, welcome back to Maa ki Bavarchi। आज मैं आपके लिए बनाने वाली हूँ veg pancake, potato veggie pancake rostie बनाने वाले हैं। ये बहुत अच्छा और आसानी से बन जाने वाला है। बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए आपको चाहिए बॉइल्ड आलू, उबले हुए आलू लेंगे तीन बड़ी साइज़ की, और एक शिमला मिर्च है, एक प्याज है बड़ी साइज़ की, और एक गाजर है, उसको अच्छे से चॉप कर लिया और डाल दिया। और इसमें जाएगा नमक, वन टीस्पून के करीब नमक डाल देंगे। और अदरक लहसुन का पेस्ट वन टीस्पून इसमें जाएगा। लहसुन अदरक ऐड करने के बाद इसमें डाल रही हूँ मैं वन टीस्पून भर के पिज़्ज़ा सीजनिंग है, ये ऑप्शनल है, अगर डाल है आपके पास तो डालें, नहीं है तो चिली फ्लेक्स डाल दें इसकी जगह। मैंने वन फोर टीस्पून लाल मिर्च डाल दी है और वन फोर टीस्पून ज़ीरा पाउडर डाला है। और इसमें जाएगा वन फोर टीस्पून से भी कम ही समझ लो धनिया पाउडर जाएगा इसमें। और थोड़े से इंग्रेडिएंट्स हैं, आप तीन टीस्पून इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लावर या फिर चावल का आटा। तीन टीस्पून मैंने कॉर्नफ्लावर ऐड कर दिया इसमें और इसको अच्छे से मिक्स करते हैं, थोड़ा सा ये डो फॉर्म में आ जाए। और इसमें जाएगा जी चाट मसाला। चाट मसाला वन टीस्पून मैं ऐड कर रही हूँ और चाट मसाले का वीडियो भी डाला हुआ है मैंने पहले। और चाट मसाला डालने के बाद ये पहले ही डाल दें आप मसाले जिस वक्त डाली थी, डाल रहे थे तभी। और इसको मिक्स करने के बाद वन टीस्पून के करीब ऑयल डाल दें ताकि ये चिपके ना। थोड़ा सा एक पैन ले लें और उसमें डाल देंगे वन टीस्पून से बस थोड़ा सा ज़्यादा ऑयल, उसको ब्रश से थोड़ा सा फैला लें। और इसमें डाल देंगे सेवई वर्मिसेली थोड़ी सी वन टीस्पून के करीब ये लिया और डाल दिया। और जितना भी मिक्स किया हुआ मिक्सचर है पोटैटो और और सारी वेजीज़ का, उसको हाथ से थोड़ा सा इस तरह से फ्लैट कर लेंगे, चौड़ा कर लें। देखिए इस तरह से करने के बाद सारा अच्छा सा हो गया। तो इसको ऊपर से भी थोड़ी सी वर्मिसेली डाल दें, सेवई डाल दें वन टीस्पून के करीब वैसे ही, और वन टीस्पून और तेल इसमें ऐड कर दें थोड़ा सा ज़्यादा ही। और इसको चूल्हे के ऊपर रख दें मीडियम फ्लेम पे।
दो से तीन मिनट इस तरफ़ रख दें ताकि ये अच्छा सा कलर आ जाए इसमें। देखिए, दो से तीन मिनट के बाद हाई फ्लेम बिल्कुल भी ना रखें, मीडियम फ्लेम रखें। इसके बाद एक प्लेट लें, इसके ऊपर इसको प्लेट में निकाल लेंगे। प्लेट में निकालने के बाद फिर से देखिए, इस तरह से निकाल लिया और थोड़ा सा स्पैचुला की हेल्प से इसको फिर से पैन में डाल देंगे ताकि दूसरी तरफ़ अच्छे से फ्राई हो जाए। अगर फ्लिप करेंगे आप तो वो टूट जाएगा किसी भी चीज़ से। अगर देखिए, मैं दो से तीन मिनट और रख दूँगी ताकि इसका नीचे से कलर और अच्छा आ जाए। इसके ऊपर डाल देते हैं चीज़ स्लाइस और इसके ऊपर, चीज़ स्लाइस के ऊपर थोड़ी सी पिज़्ज़ा सीजनिंग डाल दें। एक चुटकी के करीब वो डाल दिया। ये बहुत ही आसान और झटपट से बन जाने वाली रेसिपी है स्नैक्स के लिए या फिर झटपट भूख लग रही है अगर कुछ बनाना है तो ये बहुत बेहतरीन है। और इसको दो से तीन मिनट और मैं रख दूँगी ताकि ये नीचे से भी अच्छा कलर आ जाए और चीज़ भी मेल्ट हो जाए। देखिए यहाँ पर तैयार है, चीज़ भी मेल्ट हो चुका है, ऊपर से आउटर लेयर जो है इसकी क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट। इस रेसिपी को आपने ट्राई ज़रूर करना है। इसको केचप के साथ या फिर चटनी के साथ सर्व करें, ये बहुत मज़े का बनता है। उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आए तो वही like, subscribe, comment, share, Insta पे फॉलो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।